Hi guys, welcome back to my channel और welcome to yet another creative video. So guys, आज का वीडियो होने वाला है HINDI में और आज हम बनाने जा रहे हैं ये कस्टमाइज्ड Mandala tutorial. सो, अब आप पूछ रहे होंगे कि मैंने पेटल्स का वीडियो क्यों नहीं बनाया, तो जल्दी वो वीडियो आने वाला है। सो गाइस, मैंने पिछली वीडियो में आपको सिखाया था कि ग्रिड कैसे बनाते हैं, तो ग्रिड अपना रेडी रखिए। तो जो सबसे पहला है वो है राउंड पेटल्स। अब राउंड पेटल्स आपको बनाने कैसे, आपको एक लाइन लेनी है, उसे कर्व करना है और आपको वापस लेके जाना है। फिर से आप एक लाइन लेंगे और आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो आपका पेटल है वो सर्कल तक पहुँचे, मतलब कि आपकी बॉर्डर लाइन जब तक, जहाँ तक आपने बनाया है वहाँ तक वो पहुँच जाए। और ऐसे ही आप सारे बना लीजिए। सो गाइज़, ये है हमारा रेडी पेटल्स वाला। और अब हमें जो सिंपलेस्ट स्टेप है क्या करना है, हमें इसकी बॉर्डर बनानी है, मतलब खाली उसकी बॉर्डर को ट्रेस कर देना है। तो आप अभी अपना वो बॉर्डर जो बॉर्डर है उसे भी ट्रेस कर लीजिए। सो ये है हमारा बॉर्डर ट्रेस हो चुका है। और अब हमें जो सिंपलेस्ट स्टेप है क्या करना है कि हमें जो नेगेटिव स्पेसेस है, मतलब कि जो खाली स्पेसेस है, उनको भर देनी है। और इसमें ध्यान रखिएगा कि ये बाहर ना निकले और सब में ऐसे ही कर दीजिए। सो, ये होने के बाद हमें क्या करना है, हमें सिंपली जो पेटल के बीच में एक लाइन बनानी है और एक ब्लैक डॉट बनाना है। और ध्यान रखें ये डॉट थोड़ा मोटा रखें ताकि वो आपके मंडाला में एक अच्छा इफ़ेक्ट दे। और ऐसे ही आप सारे कर दीजिए। सो गाइस, ये हो जाने के बाद हमें क्या करना है, हमें एक डोम पेटल बनाना है और इसके लिए हमें लगेंगे दो बॉक्सेस। तो हम क्या करेंगे, एक कर्व लाइन बनाएंगे और जो दो बॉक्सेस के बीच की सेंटर पॉइंट है वहाँ पे हम लोग उसे ज्वाइन करेंगे। फिर हमारा नेक्स्ट कर्व होगा यहाँ से सेंटर पॉइंट से दूसरे बॉक्स के एंड तक। अब फिर से मैं आपको बताती हूँ, यहाँ से कर्व लीजिए, फिर सेंटर पॉइंट और फिर दूसरे बॉक्स पे। ऐसे ही आप सारे बना लीजिए।
सो ये हो चुके हैं हमारे रेडी डोम पेटल्स। और अब हमें क्या करना है कि यहाँ पे हमने, हमें जो सेंटर, सेंटर पॉइंट या सेंटर लाइन दिख रही है वो लाइन हमें ट्रेस कर लेनी है। और फिर हम क्या करेंगे कि हम ऐसे स्लांटिंग लाइंस बनाएंगे जो एक लीव्स का इफेक्ट देगा। और इसमें मैंने कोई ऐसा मेजरमेंट नहीं लिया है कि थोड़ा दूर दूर स्पेसिंग करके या पास पास, आप कैसे भी कर सकते हैं, आपको जैसा इफेक्ट चाहिए वैसा। अब फिर से हम लोग कलेक्ट करेंगे कि ये लाइन बना दी और फिर हम लोग स्लांटिंग लाइंस बनाते जाएंगे। सो, ऐसे ही आपको सारे पेटल्स में कर देना है। सो, ये हो चुके हैं हमारे रेडी पेटल्स सारे डोम वाले। और अब हमें क्या करना है कि हम एक और डोम पेटल बनाएंगे और फिर इसका भी हमें टू बॉक्सेस का यूज़ करना है और वैसे ही बनाना है जैसे हमने पहले बनाया था। और क्या करेंगे, पहले हम अंदर एक सर्कल बनाएंगे और एक स्पाइरल बनाएंगे और फिर जो स्पाइरल का जो अंदर का पॉइंट है वहाँ से एक लाइन ले लेंगे और हाँ, और उसके बाद हमें एक सर्कल बनाना है। फिर हम सेंटर में एक राउंड पेटल और उसके बाजू में दो पेटल्स बनाएंगे और फिर उनके अंदर हमें छोटी-छोटी लाइंस बनानी है। तो ये बना देने के बाद हमें ये जो नेगेटिव स्पेसेस या जो खाली स्पेसेस है पेटल्स में वो फिल कर देनी है। और ये आप हर पेटल के लिए कर दीजिए। सो, आप देख ही चुके होंगे कि आपको पेटल कैसे बनाने हैं। फिर भी आपके लिए मैं एक और बार बना दे रही हूँ। और इसमें आपको इतना एक्यूरेट रहने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप फ्री हैंड, फ्री हैंड कर रहे हैं तो आपका मंडाला जैसे भी आए वो बहुत ही अच्छा लगे। सो, ये हो चुके हैं हमारे नेगेटिव स्पेसेस फिल और सारे पेटल्स हो चुके हैं। तो अब हमें क्या करना है कि ये जो लाइन है हमें उसे ट्रेस करनी है।
सो, ये हो चुका है रेडी हमारी बॉर्डर। और अब हमें क्या करना है, हमें एक ट्रायंगल बनाना है। और फिर याद रखिए हमें थोड़ी स्पेस रखी है इसमें, और फिर हमें जो नेगेटिव स्पेसेस हैं उन्हें फिल कर देनी है। एक और बार मैं आपको दिखा देती हूँ, हमें एक ट्रायंगल बनाना है और फिर नेगेटिव स्पेसेस फिल कर देनी है। इसमें आप ध्यान रखें कि आप ज़्यादा प्रेशर नहीं अप्लाई करिए, नहीं तो फिर पेपर फट भी सकता है। ये होने के बाद हमें करना क्या है कि हमारा जो नेक्स्ट पेटल होने वाला है वो ग्रिड को फॉलो करते हुए होने वाला है। तो फिर हमें यहाँ से एक लाइन लेनी है, उसे थोड़ा कर्व करना है और फिर हमें दूसरी लाइन बना देनी है। फिर से हम एक लाइन लेंगे, उसे कर्व करेंगे और फिर हमें एंड कर देना है। लास्ट टाइम करेंगे, लाइन लेके कर्व कीजिए और एंड कर दीजिए। अब हमें ये जो पेटल्स है उनका मिड पॉइंट लेना है। अब ऐसे आप स्केल से मिड पॉइंट मत लीजिए, आपके हिसाब से जो उसका मिड पॉइंट है वो ले लीजिए और फिर वो जो पेटल का ऊपर वाला साइड है उसको फॉलो करते हुए हम थोड़े लाइंस बना लेंगे। और इसमें भी कोई स्पेसिंग का मैंने मेजरमेंट नहीं लिया कि इतना स्पेसिंग इतना ये, आप जैसा चाहे आप कर सकते हैं। और इसमें भी आप सेम कर दीजिए। सो ये हो चुका है हमारा। अब हमें क्या करना है कि हमें बस इसकी बॉर्डर बनानी है, तो फटाफट बॉर्डर बना लेंगे और फिर इसमें जो नेगेटिव स्पेसेस हैं या जो खाली छोटी वाली स्पेसेस हैं उन्हें फिल कर दे फटाफट से, और ये सारे में कर दीजिए। सो ये हो चुके हमारे नेगेटिव स्पेसेस फिल। और हम क्या करेंगे, एक अच्छा इफेक्ट डालने के लिए हम हर तीन लाइन के बाद एक डार्क सी लाइन डाल देंगे। और अगर आप चाहें तो आप रैंडमली भी कर सकते हैं, और अगर आप चाहें तो फिर दो पेटल्स के बाद या तीन पेटल्स के बाद या चार पेटल्स या पाँच पेटल्स, जितने भी आपको चाहिए आपके हिसाब से आप वो करते रहिए। और फिर आप ये पूरे सर्कल में कर दीजिए। सो गाइस, लास्ट वाले पेटल के लिए हमें क्या करना है कि पहले हम लोग एक डोम बना लेंगे और पहले आप खाली लाइन ट्रेस कर लीजिए डोम के लिए, और जो अंदर के डिटेल्स हैं आप फिर बाद में भी कर सकते हैं।
सो, अब हमें क्या करना है कि इसके अंदर भी एक डोम बनाना है और फिर जो नेगेटिव स्पेसेस हैं वो फिल कर लीजिए। अब ये फिल कर देने के बाद हम एक स्पाइरल बनाएंगे और फिर हमें इसमें पेटल्स बनाने हैं, राउंड पेटल्स छोटे-छोटे, और वो चार भी आ सकते हैं या फिर तीन भी आ सकते हैं। और फिर हम इनमें छोटी-छोटी लाइंस बना देंगे डिटेलिंग के लिए और फिर हम नेगेटिव स्पेसेस को फिल कर देंगे। अब सेकंड टाइम हम कर रहे हैं तो फिर, फिर से हम बना लेंगे अंदर का डोम और फिर नेगेटिव स्पेसेस फिल कर देंगे वाले हैं हम लोग और एक स्पाइरल बना देंगे और फिर राउंड पेटल्स। इसमें भी आप लाइंस बना दीजिए और फिर नेगेटिव स्पेसेस फिल कर लीजिए। सो, ये हो चुका है हमारा मंडाला कंप्लीट। अब हमें क्या करना है, जो हमने गाइडलाइंस बनाई थी या ग्रिड बनाया था उसे इरेज कर देना है सिर्फ।
So guys.
ये हो चुका है हमारा मंडाला कंप्लीट। अब हमें क्या करना है, जो अंदर हमने सर्कल बनाया था उसकी लाइन को बस ट्रेस कर देना है। और आप अगर चाहते हैं तो फिर अपना नाम ज़रूर लिखिए अंदर, और अगर आप साइड पे भी चाहते हैं अपना ऑटोग्राफ या फिर नाम लिखना तो वो भी ज़रूर लिख दीजिए। सो गाइस ये हो चुका है कंप्लीट। अब वीडियो के आते हैं एंड पर। वो वाओ मैजिक। सो कुछ ऐसा लगेगा आपका मंडाला आपका नाम लिखने पर। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नीचे कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा। और गुड बाय।